साई की बात पूछे किये जाते हैं तुम्हें उसमें बिल्कुल भी बोलने नहीं दिया जाता बिल्कुल उसमें दखल अंदाजी करने नहीं दिया जाता बलकि तुमसे पूछा ही नहीं जाता है इस तरह से ही तुम्हारे साथ वहवार होता है जैसे तुम उस परिवार में हो ही नहीं बिल्कुल अलग कर दिया गया है तुमें बिल्कुल नजर अंदाज लेकिन चिंता मत करना मैं तुम्हारा परिवार ही अलग से बना दूँगा और उस परिवार का मुख्या ही तुम होगे तुम जो चाहोगे जैसा चाहोगे वैसा उस घर में होगा जिस घर में तुम अभी हो ना उस घर से अलग कर दूँगा मैं तुमें और जो सत्ता चलाते हैं ना तुम्हारे उपर जो तानशाही करते हैं ना उन सब को अलग कर दूँगा तुम से तुम बस शांती से रहा करो और शांती से सोया करो और शांती से ही उठा करो देखो तुम चैन से सोगे तभी तुम अराम से सुबह उठ पाओगे नई ताजगी के साथ नई उमीद के साथ मेरे बचे तुम सुबह उठा करो और एक बात क लोगों का आशिरवात है तुम्हारे साथ और तुमने कुछ भी बुरा नहीं किया तुम जो भी करम कर रहे हो सिर्फ अच्छे के लिए कर रहे हो तुमने किसी का बुरा नहीं चाहा ना तुमने किसी का बुरा किया मेरे बचे तुमने जो किया अच्छे के लिए किया भले के ली किया, मेरे बच्चों के ली किया, और अगर बिना कुछ बुरा किये, कुछ लोग ऐसे हैं जो तुमें दिल से बद्धुआ देने में लगे हुए हैं तो सुनो, ऐसे लोगों की बद्धुआ हैं कभी लगती नहीं मेरे बच्चे, क्योंकि बद्धुआ तो उन्हें लगती है ना जो गलत चीजे करते हैं तुम तो अच्छा काम कर रहे हो नेक काम कर रहे हो वो तो उनकी मन को ठेस पहुंच रही है उनको बरदाश नहीं हो रहा कि तुम इतना अच्छा काम कर कैसे रहे हो वहां तक तुम पहुंच कैसे रहे हो तुमने वो जो भी किया वो तुमने ऐसे लोगों से दूर हट जाओ, वो बार-बार तुम्हारे लिए कोई ना कोई समस्या खड़ी करते हैं, है ना, उत्पन करते हैं ना, चीजों को, लेकिन पता है क्या है, एक वक्त वो भी था, जब तुमने हर एक इंसान को महत्व दिया था, हर एक इंसान को, लेकिन किसी ने करो, मन से करो, लेकिन बिना उमीद के साथ, बलकि उसे धन्यवाद की उमीद मी मत रखो, कि वो तुम्हारे लिए कुछ धन्यवाद जैसे शब्द कहेगा, या शुक्रिया कहेगा, या कुछ अच्छी बाते तुम्हारे लिए कहेगा, जानते हो क्यों, क्योंकि वो एक मनु प्रवर्टी ही यही होती है कि चाहे उसके साथ कितना भी अच्छा कर लिया जाए कितना भी वैसे लोग हमेशा मतलबी ही होते हैं और वो कभी तुम्हारी अच्छाई नहीं करेंगे तो ऐसे में जाने दो तुम न ऐसे लोगों पर ध्यान देना बिलकुल बंद कर दो, बिलकुल भी क्योंकि ऐसे लोग हमेशा मतलब के लिए ही तुम्हारे पास आते हैं तो ऐसे लोगों से दूर हट जाओ, और सुनो तुम्ही अगर मेरे सौपने दर्शन मिलते हैं या फिर तुम्हें मेरे मंदिर आने को मिलता हैं या फिर मैं तुम्हें शीडी बुलाता हूँ या तुमसे कोई अच्छी सेवा लेता हूँ ना तो ये मैं समझा करो की मेरी तुम पर किर्पा है या आश्रवाद है वो तो है, लेकिन उससे भी बहुत अलग बहुत अलग मेरे बचे अगर मेरी किर्पा की बात करोगे ना मेरे आश्रवाद की बात करोगे तो तुम्हारे थाली में जो तीन वक्त का खाना आता है ना मेरे बचे जो तुम बस्त्र पहनते हो या मेरे बचे तुम बायू का सेवन करते हो साफ वातावरन में तुम्हें मकान मिला हुआ है सब कुछ है तुम्हारे पास ये साई का अशरवादी तो है और क्या है बताओ तुम्हें क्या लगता है कि जो मेरे बच्चे शीडी नहीं आ पाते क्या मैं उनके लिए आता नहीं हूँ जब तुम मुझे बुलाते हूँ न तुम्हें दोड़ा दोड़ा नंगे पाउं तुम्हारे पास आता हूँ तुम्हारे पास सिर्फ तुम्हारे एक पुकारने पर बल्कि तुम अपने शब्दों को विराम भी नहीं दे पाते हो साई ही सिर्फ बोल पाते हो उतने में ही तुम्हारे पास आकर खड़ा हूँ यही तो मेरा प्यार है तुमसे और मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ फिर भी तुम्हें अपने साई के प्यार पर शक है मेरे बच्चे क्यूं ये प्रशन क्यूं होता है मेरे बच्चे मत किया करो ऐसा बिलकुल मत किया करो और सुनो, कुछ लोग ना ऐसे हैं मेरे बचे, जो जान पूछ कर ना तुम्हे परिशान करने में लगे हुए हैं, जान पूछ कर, इस वक्त ना तुम बिल्कुल चुप्पी साथ लो मेरे बचे, बिल्कुल चुप्पी साथ कर अलग हट जाओ, क्योंकि शान्त रहने में ही त तुम्हारे लिए अच्छा होगा मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि कुछ लोगों का वहवार इतना गलत है ना तुम्हारे साथ, कि तुम्हारे मन को ठेस पहुँचती है, चाहे उनकी वो गलती हो ना हो, जान पूछकर वो तुम पर दोशी ठहराते हैं तुम्ही, पहले जा नहीं, ये गुना है मेरे बच्चे, ये गुना है, ये मेरी नजर में गुना है, क्योंकि जो चीज जान पूछकर की जाए ना वो गुना ही होती है मेरे बच्चे और वो तुम्हें जान पूछकर परिशान कर रहे हैं, तो करने दो उन्हें, अब क्योंकि ना वो मतलबी लो वो अपने हाथों से अपना गड़ा तैयार कर रहे हैं, वो बहुत जल्दी उस रास्ते में गिरेंगे तुम देखना और रोएंगे ना तब भी कोई साथ नहीं देगा, क्योंकि वो अपने कर्मों को खुद बुला रहे हैं, बुरे कर्मों को खुद स्वागत करने हैं तुम् ना इस वक्त ना शांत हो जाओ और अलग हट जाओ ऐसे लोगों से, क्योंकि उनका मकसद ना सिर्फ और सिर्फ तुम्हें परेशान करना, तुम्हारे मन को ठेस पहुचाना परेशान, इतना करना कि तुम अपने काम से भटक जाओ, तुम्हारा काम में दिलना लगे, तुम उनकी बातों का जवाब ही नहीं दोगे न, जब उन्हें लगेगा कि तुम उनकी बातों को देखी नहीं रहे, सुनी नहीं रहे, चिड़ी नहीं रहे, तो देखना अपने आप एक तरफ हो जाएंगे, अपने आप, जब तुम उनकी बातों का जवाब देना ही बंद कर दो तो वो परेशान होकर अलग हट जाएंगे अपने आप और सुनो कुछ लोग ना तुम्हें रो रोकर ये दिखाएंगे कि उनके पास चीजों की कितनी कमी है उनके पास तो कोई चीजी नहीं है लेकिन जब अपनी बात आईगी न तो पैसे खर्च करने में वो पीछे नहीं करते बस जब तुम्हें देने की कोई बात होती है न तो बस ऐसे रोते हैं जैसे उनके पास में कुछ है ही नहीं तो ऐसे दो तरफे लोगों से जो मुपे कुछ और पीट पीछे कुछ और तुमसे कुछ और कहते हैं तो ऐसे लोगों से तुम दोरी रहो तो अच्छा है और तुम्हारे साथ हूँ, हो जाएगा जो तुम करना चाह रहे हो, हो जाएगा, तुम बस कोशिश तो करो और सुनो, सला अगर देना है किसी को तुम्हारे लिए शुक्रिया निकले, उसके लिए दूआ ही निकले मेरे बचे, कभी कुछ ऐसा न निकले कि वो गलत हो तुम्हारे लिए तो ये सब मत करना और सुनो कुछ लोग ऐसे हैं जो तुमसे बात करने के बहाने न तुमसे तुम्हारे मन की लेने की कोशिश करते हैं बातों बातों में तुम्हारे जरिये तुम्हारे जान पिचान वालों के जर्ये तुम्हारे बारे में जानकरी लेने की कोशिश करते हैं लेकिन तुम ना वहाँ से हट जाया करो बात को काट कर वहाँ से निकल जाया करो क्योंकि ऐसे लोगों को बहुत मज़ा आता है तुम्हारी बाते सुनने में तुम्हारे नीजी जिन्दकी की बाते सुनने में तो तुम दूरी ही बना कर रखा करो खुश रहो आज का रातरी साही संदेश समाप्तुवा